आ, तो ये तस्वीरें दिखा रहा हूं मैं आपको, और सोचिए कि आ, congress जो है वो सवर्णों को टिकट देकर चुनाव जीत गई है। राजस्थान भी जीत रही है, मध्य प्रदेश भी जीत रही है और छत्तीसगढ़ भी जीत रही है। सोचिए, छत्तीसगढ़ में congress से ज्यादा bjp ने ओबीसी को टिकट दिया। मध्य प्रदेश में kamalnath जो कह रहे थे अखिलेश वखिलेश, उनकी पोल पट्टी खुल गई है। और सोचिए, bsp राजस्थान में एक सीट पर आगे है, rlp दो सीट पर आगे और अदर नौ सीट पर आगे हैं। तो ये congress अब बीट, आपको मैं पहले दिन से कह रहा था कि बी टीम कौन है, अब तो आपको लगभग साफ हो गया होगा कि बी टीम कौन है। असली बी टीम जो है bjp की वो congress है। वो चुनाव हार जाएगी लेकिन गठबंधन नहीं करेगी। आप कल्पना कीजिए कि अगर छत्तीसगढ़ में bsp और गोंडवाना से वो गठबंधन कर ले तो कौन चुनाव जीतेगा। मध्य प्रदेश में उसको सपा से, बसपा से, asp से गठबंधन नहीं करना है, जबकि bjp के पास सारे सवर्ण वोट है, सवर्ण उसको वोट नहीं करेंगे। ओबीसी को टिकट भी नहीं देना है। मध्य प्रदेश में भी ओबीसी को टिकट नहीं दिया, छत्तीसगढ़ में। ये सारी बातें कोई आप, आप जो अभी जो टीवी अखबार आप देख रहे हैं, जो सवर्णों का चैनल देख रहे हैं, वो ये सारी बातें आपको नहीं बताएगा। ये बातें मैं ही आपको बता सकता हूं और आप लोग अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिए कमेंट करके। फेसबुक पर भी हमसे जुड़ सकते हैं, इसी समय हम आपसे फेसबुक पर भी जुड़े हुए हैं लाइव। और सोचिए, मैं आपको वोट परसेंट बताऊंगा। bsp ने भले सीटें न जीती हो, लेकिन कितना डैमेज किया है उसने, वो आप समझ के हैरान हो जाएंगे कि वोट परसेंट कितना नुकसान किया है bsp ने और rlp ने, सपा ने। एक परसेंट के करीब वोट है सपा का, समझिए परसेंटेज निकाला जाता है, इसका मतलब है कि सत्तर से ज्यादा सीटों पर डैमेज किया है बसपा ने, सपा ने congress को। और मैं फिर कह रहा हूं, अब जाकर congress सत्ते में आएगी। और सोचिए, राजस्थान में बहत्तर पर आंकड़ा सिमट गया है। और, और सोचिए कि मैं वो पूरा इलेक्शन कमीशन की साइट बताऊंगा और उस पर जाके वोट परसेंट बताऊंगा। तो सोचिए, जो खड़गे साहब को भी अब क्रेडिट दे दिया जाए, अब खड़गे चुनाव के लिए जिम्मेदार, जिम्मेदार होंगे। सोचिए किस तरह से kamalnath ने, किस तरह से राजस्थान में एससी एसटी ओबीसी को इग्नोर किया गया। मैं फिर कह रहा हूं, एससी एसटी ओबीसी के लोगों ने जानबूझकर वोट नहीं किया है। और ये वोट जो है bjp का, वो धर्म के नाम पर जो एससी एसटी का उसे वोट मिलता है वो है, लेकिन जो जागरूक एससी एसटी ओबीसी के लोग हैं उन्होंने वोट नहीं किया है। congress को भी वोट किया, लेकिन टिकट न देना उसको भारी पड़ा है। तो congress को वोट चाहिए बहुजनों का, एससी एसटी ओबीसी लोगों का, लेकिन टिकट देंगे सवर्ण को। सोचिए, kamalnath कह रहे थे अखिलेश बखिलेश, ये अखिलेश बखिलेश कौन है? bsp से गठबंधन नहीं करना तो ये अकेले चुनाव जीतेंगे, तो लीजिए चुनाव जीत लीजिए अकेले। तो असली बी टीम जो है वो bjp है। और मैं आपको जब आप वोट परसेंटेज जो अभी तक बताऊंगा।
तो सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं मैं इस समय की कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की हालत खराब है। तेलंगाना में एमआईएम ने 5 और अदर्स 1 चल रहा है। बीआरएस जो है वो 37 सीटों पर है, कांग्रेस 70। तो तेलंगाना वो जीत रहे हैं क्योंकि दक्षिण भारत का राज्य है और वहां, अ, अल्पसंख्यक ओबीसी के लोगों ने जमकर वोट किया। लेकिन हिंदी पट्टी में जितनी जागरूकता है, मैं फिर कह रहा हूं, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की हार की एकमात्र वजह है सवर्णों का तुष्टिकरण, सवर्णों को टिकट देना। और ओबीसी, सोचिए पिछली बार जैस से गठबंधन था, ओबीसी महासभा, जैस, bsp, समाजवादी पार्टी, इन सब ने जिस तरह से इन सबको दरकिनार किया गया उस वजह से ये बड़ी हार हुई है। और उसके बाद आपको बता दें कि राजस्थान में भी लगभग यही स्थिति रहेगी। राजस्थान में भी सोचिए bsp, rlp और अदर्स ने बड़ा डेंट दिया है कांग्रेस को। और छत्तीसगढ़ में भी, अब जो छत्तीसगढ़ में वो टेकन टू बी ग्रांटेड ले रहे थे, सोचिए छत्तीसगढ़ में bjp ने ओबीसी को टिकट दिया, जमकर टिकट बांटा, साहू समाज को टिकट दिया। लेकिन भूपेश बघेल क्या चला रहे थे? वो राम bjp के पिच पर बैटिंग कर रहे थे, राम गमन पथ चलाएंगे, kamalnath का जो हिंदू कार्ड है वो धीरेन्द्र शास्त्री के पैरों में गिरेंगे। तो अगर आप एससी एसटी ओबीसी के राजनीति को भी नहीं करेंगे तो आदमी तो जो जहां bjp ने, अ, भले ओबीसी रिजर्वेशन की बात नहीं करा, वो सवर्णों का तुष्टिकरण करा, लेकिन टिकट बांटने में जो उसकी डाइवर्सिटी है, सोचिए यूपी हो, बिहार हो, जिस तरह से bjp गठबंधन करती है एससी एसटी ओबीसी के दलों से, बिहार में चिराग पासवान के साथ गठबंधन है, ओबीसी उनका चेहरा है। छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश में इन तीनों राज्यों में कांग्रेस को गुमान था, उनके पॉलिटिकल लीडरशिप को गुमान था कि वो कुछ भी कर सकते हैं और इसीलिए हार हुई। और जितने आप सवर्ण मीडिया देख रहे हैं वो इस डिस्कोर्स को खड़ा नहीं करेंगे, इसलिए मैं कह रहा हूं कि हम, हम थोड़ा सा रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे, उसके बाद आपके साथ लाइव आना चाह रहे थे। वो बिल्कुल इस डिस्कोर्स को खड़ा नहीं करेंगे कि, अ, सवर्णों के, सवर्ण समाज के लोग bjp के साथ हैं। लेकिन कांग्रेस क्या कर रही थी? कांग्रेस सोशल जस्टिस के नाम पर सवर्णों को टिकट दे रही थी, वहीं bjp से वो मात खाई। और सोचिए कि अभी जो है कि bsp एक सीटों पर आगे बढ़ रही है, rlp दो सीटों पर आगे है राजस्थान में। सोचिए कितना बड़ा डेंट लगाया होगा। और वो मैं सारी प्रतिक्रिया भी बताऊंगा आपको, और उसके बाद ये भी बताऊंगा कि कांग्रेस जो है, सोचिए राजस्थान में कांग्रेस जो है, छत्तीसगढ़ में 48 सीटों पर bjp आगे है। तो अखिलेश वखिलेश और kamalnath ने चुनाव जीत लिया है, ये सब kamalnath की वजह से है। वोट परसेंटेज बहुत मायने रखता है, कितना ज्यादा डेंट लगा है एमपी में, पहले वो, वो मैं देख लूं। और एमपी का जो इलेक्शन रहा है, एमपी का इलेक्शन रहा है वो खास रहा है, और इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर सब कुछ दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो सोचिए ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं आपको, ये अगर हार अगर ये मिल रही है तो इस हार की सिर्फ और सिर्फ वजह है कि, अ, सवर्णों का तुष्टीकरण और गठबंधन न करना, सोचिए किस तरह से अखिलेश यादव को ह्यूमिलिएट किया गया। bsp से ए, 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 वो गठबंधन नहीं करेंगे, उसको अकेले लड़ना है। लेकिन एक बात तो है कि अब INDIAगठबंधन मजबूत होगा, congress का थोड़ा सा जो ईगो है वो एक बार फिर से नीचे आएगा। बहुत ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे वो कर्नाटक जीतने के बाद, ये अच्छा हुआ। इसी तरह वो 2024 में भी वो, अ, चुनाव जीते थे, लेकिन वहां भी उनको हारना पड़ा था। तो लगभग 150 सीटों पर, 148 सीटों पर bjp आगे चल रही है और bsp जो है वो एक सीट पर आगे है। ये सोशल में लगातार मैं आपको खबरें बताऊंगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि बिना बहुजन समाज के रिप्रेजेंटेशन दिए हुए आज के समय में कोई पॉलिटिकल पार्टी चुनाव नहीं लड़ सकती है। तो इलेक्शन कमीशन की साइट पर आपको ले चलता हूं, जो वो क्या दिखा रही है। सोचिए, अ, छत्तीसगढ़ में bjp 41 पर है, congress 36 पर है, लेफ्ट पार्टी जो है वो 1 पर है। वोट परसेंटेज भी दिखाऊंगा जो सबसे जरूरी है। मध्य प्रदेश में bjp 149 पर आगे चल रही है और, आ, congress 65 पर है, bsp 1 पर है। एक और निर्दलीय जो है राजस्थान में 101 पर bjp है, वहां भी उसकी सरकार बनती दिख रही है, congress 77 पर है, bsp 3 सीटों पर आगे है राजस्थान में। सोचिए अगर ये गठबंधन करते तो क्या, अ, बेहतर, इंडिपेंडेंट 8 सीटों पर है जिसमें बाप पार्टी, ट्राइबल पार्टी है। तो सवाल है कि ये सारे जो गठबंधन हैं वो, वो इसलिए चुनाव जीत रहे हैं क्योंकि वहां वोट शेयरिंग, तो बहुजनों का वोट बटेगा। देखिए सवर्ण समाज का एक मुफ्त वोट जो है वो bjp के साथ जाता है, एससी एसटी ओबीसी को वो टिकट देती है। तो ऐसे में अगर congress एससी एसटी ओबीसी को टिकट नहीं देगी तो उनको वोट कौन करेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है जो मैं आपको बता रहा हूं और ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं कि सीट शेयरिंग के न करने की वजह से, गठबंधन न करने की वजह से ये स्थिति हो रही है bjp की, congress की। और इस वजह से सोचिए कि ये तमाम बड़ी खबरें बता रहा हूं जो social media पर वायरल है। और एक दो सीटों का मैं बताऊंगा कि किस तरह से वोट परसेंटेज उससे आपको पता चलेगा, अ, कि देखिए ये, ये, अ, सबसे ज्यादा वोट किनको कहां मिल रहा है। तो ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं। कुछ सीटों पर बहुजन समाज पार्टी, सोचिए एक सौ ग्यारह हजार वोट है। मैं एक एक करके बता रहा हूं। छत्तीस, मैं ये, ये मैं बता रहा हूं, general election to assembly constituency trends results, ऐसे में अब अभनपुर, ये छत्तीसगढ़ में बता रहा हूं bsp को कितना सीट, अ, वोट आए हैं। 146 नंबर है ये देखिए, ये ग्यारह हजार सीट है, ममता साहू ने लाया bsp से। आप आकलन समझिए, मैं इसलिए कह रहा हूं दस हजार ग्यारह हजार सीटें किस तरह से उसको बर्बाद के, इंडिपेंडेंट को कितना वोट आ रहा है वो सबसे बड़ा सवाल है। तो इस तरह से छी-, सीटें वो ला रहे हैं, वोट ला रहे हैं, ये सबसे बड़ा सवाल है।
तो ये इस तरह से वोटें आई है और लीडिंग अभी भी दो हज़ार अठारह सौ से थोड़ा सा आंकड़ा बढ़ेगा। आ, ये ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूँ और social media पर ये सबसे बड़ी खबर है। तो सोचिए किस तरह से बड़ा नुकसान होता दिख रहा है और bsp ने सब जगह नुकसान किया है। कुछ और सीटों पर बता रहा हूं तो गठबंधन न करना, गठबंधन न करना जो है वो सबसे बड़े चिंता का विषय है। गठबंधन न करने की वजह से ये ये स्थिति हुई है। तो ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं, गठबंधन न करने की वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान congress को हुआ और congress ने जिस तरह से सवर्णों को वोट दिया उस वजह से वो छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में चुनाव हार रही है। हम लोग पहले ही बता रहे थे आपको कि किस तरह से कुछ सीटें मैं मध्य प्रदेश को आपको ले चलता हूं और वहां पर दिखाऊंगा कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी 150 पर आगे भले है, लेकिन बाकी जो दल हैं उन्होंने किस तरह से डेंट किया है वो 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 बहुत ज़रूरी खबर है। और अगर मैं एक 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 सीट मैं आपको बताऊंगा, खासकर अगर मैं आपको ले चलूं उन इलाकों में जहां bsp चुनाव बहुत बालाघाट से देखिए, ये बालाघाट सीट है, यहाँ सबसे बड़ी खबर जो बता रहा हूँ, इस तरह के हालात जो बने हैं कि किस तरह से काउंटिंग जो है वो प्रोग्रेस में, तो जो रिजल्ट आएंगे उसके लेकर वो खासकर जो बुंदेलखंड का इलाका है वहाँ bsp थी। भिंड में देखिए, तो ये तमाम खबरें सोचिए, भिंड में भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को इक्यावन सौ इकतीस वोट मिले हैं, बाईस सौ अट्ठाईस से वो आगे चल रहे हैं। ट्रेलिंग में congress है, अट्ठाईस सौ उसको वोट मिले हैं। आ, आ, बहुजन समाज पार्टी को सोचिए, बहुजन समाज पार्टी दूसरे नंबर पर है, वहां congress तीसरे नंबर पर है। bsp के संजीव सिंह संजू को बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार को 2800 वोट मिले, वो दूसरे नंबर पर चल रहे हैं। लेकिन वहां ये देखिए, ये तस्वीरें मैं दिखा रहा हूं आपको, bsp के लोग जो हैं वो कितना बेहतर परफॉर्मेंस किया उन्होंने। ये भिंड की तस्वीरें थी और सोचिए कि ये इसी तरह के, बीना आपको ले चलता हूं, बीना कंस्टिट्यूएंसी में क्या हालत है सोचिए, congress लीड कर रही है और वहां भी सोचिए महेश राय भारतीय जनता पार्टी के 630 सीटों से माइनस में है और bsp, वहां भी bsp ने अच्छा प्रदर्शन किया है। तो सब जगह सोचिए, उसके बाद भी congress ने जिस तरह से वोट दिया है बहुजन समाज को, डबरा का देख लीजिए, डबरा का क्या स्थिति है। डबरा में इमरती देवी जो हैं वो 1817 वोटों से आगे हैं और बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट जो हैं उनको भी वोट ठीक ठाक मिला है। तो ये तमाम जगह पर अगर ये चुनाव अगर bjp जीत रही है और congress हार रही है तो इसकी वजह है गठबंधन का न होना। अगर गठबंधन होता तो हालात बड़े अलग होते। और मैं फिर कह रहा हूं, bsp का, bjp का जो कॉम्बिनेशन है, इलेक्शन जो उनकी स्ट्रेटजी है वो कहीं ना कहीं शानदार रहती है।
और बहुजन समाज पार्टी जो है अभी मध्य प्रदेश में एक सीट पर आगे चल रही है, भारतीय आदिवासी पार्टी भी एक सीट पर आगे चल रही है। तो सोचिए ये ये स्थिति है। और कांग्रेस ने सोचिए अखिलेश भकलेश ये लाइन थी, आप सवर्ण को सोचिए एक ओबीसी सीएम कैंडिडेट हैं ऑलरेडी मध्य प्रदेश में, आपने वहां उनको वोट नहीं दिया। अब मैं थोड़ा तेलंगाना आपको ले चलता हूं, जहां आर एस प्रवीण जो हैं उनके सीट की क्या हालत है, सिरपुर से वो चुनाव लड़ रहे थे और ये तमाम खबरें जो हैं वो social media पर वायरल है। और मैं इसीलिए कह रहा हूं कि social media ही सही मीडिया। आपको अभी आप टीवी चैनल अखबार देखेंगे, वहां एक सूत्री bjp कहा जा रहा है कांग्रेस की वजह से, कांग्रेस के हार की वजह से कि उन्होंने जाति जनगणना की बात की, ओबीसी की बात की, इसलिए हार गए। नहीं, सच ये नहीं है। सच्चाई ये है कि कांग्रेस ने कहीं भी, सच्चाई है कि कांग्रेस ने कहीं भी आप बीआरएस के कैंडिडेट जो है वहां का भी डाटा नहीं आ रहा है। जैसे ही डाटा आएगा सिरपुर का, सिरपुर से तेलंगाना के सिरपुर से आर एस प्रवीण चुनाव लड़ रहे थे, आ, उनके अभी अपडेट नहीं आया इलेक्शन कमीशन के साइट पर, वो दिखाऊंगा। लेकिन सोचिए किस तरह से गठबंधन न करना कांग्रेस के जी का जंजाल बन गया है और वो चुनाव हारती हुई दिख रही है। तो तीन राज्यों में जो जो हिंदी पट्टी के तीन बड़े राज्य हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, वहां कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ चुकी है और वो छत्तीसगढ़ तेलंगाना में चुनाव जीतती हुई दिख रही है। इसका मतलब है कि गठबंधन न करना उसको बहुत महंगा पड़ा है, जो social media पर सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं। और सोचिए किस तरह से बहुजन समाज पार्टी ने शानदार तरीके से चुनाव लड़ा और हर जगह उसके कैंडिडेट को वोट मिले हैं। सिरपुर का मसला है, वो बताऊंगा कि सिरपुर में क्या चल रहा है। तो सोचिए गठबंधन न करने की वजह से bjp चुनाव जीत रही है और कांग्रेस हार रही है। कांग्रेस ने, कांग्रेस का ईगो बहुत बड़ा था, उसे लगता था कि वो अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ जाएंगे। उन्होंने INDIAगठबंधन के चाहे आज नीतीश कुमार की मदद नहीं ली, संयुक्त रैली का प्लान हुआ था। सोचिए कितना बड़ा ईगो है कांग्रेस का। संयुक्त पहली INDIAगठबंधन की एक मीटिंग हुई, दिल्ली में अनाउंस किया गया कि INDIAगठबंधन की पहली रैली रैली जो होगी वो मध्य प्रदेश में होगी, लेकिन kamalnath ने उसको रद्द करवा दिया कि नहीं नहीं यहाँ तो हिंदू कार्ड चलेगा। उसके बाद धीरेन्द्र शास्त्री के पैर धोने लगे। तो सोचिए धर्म के नाम पर अगर कांग्रेस राजनीति करेगी तो वो सीट जो है वो सीधे सीधे bjp के खाते में जाएगी। धीरेन्द्र शास्त्री का पैर पकड़ रहे थे, INDIAगठबंधन का उन्होंने रैली रुकवा दिया कि नहीं INDIAगठबंधन की रैली, उसके बाद INDIAगठबंधन की बैठकें खत्म हो गई। INDIAगठबंधन, नीतीश कुमार की आपने मदद नहीं ली, आपने अखिलेश यादव की मदद नहीं ली, आप bsp से गठबंधन नहीं करेंगे, आपने ममता बनर्जी की मदद नहीं ली। अगर सारे INDIAगठबंधन के नेता, बड़े नेता, अगर सोचिए पहली रैली मध्य प्रदेश में प्लान हुआ था, congress ने उस रैली को रद्द कर दिया क्योंकि हिंदू कार्ड खेलना चाहते थे kamalnath और वहीं पर फंस गए। और सोचिए उस वजह से राजस्थान भी हाथ से निकल गया, छत्तीसगढ़ भी हाथ से निकल रहा है और तेलंगाना भी हाथ से निकल गया। तेलंगाना में वो बचा पाए हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो सोचिए INDIAगठबंधन की पहली रैली होने वाली थी, आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में नीतीश कुमार, लालू यादव, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव, इन सब के साथ एक बड़ी रैली होनी थी। दलित, पिछड़ा, आदिवासी का एक कॉम्बिनेशन बनना था। ये सारी बातें आपको कोई मनुवादी चैनल नहीं बताएगा, कोई मनुवादी पत्रकार नहीं बताएगा, ये सवर्ण पत्रकार नहीं बताएंगे। अभी सबको congress ने मौका दे दिया कि देखिए ओबीसी की बात कर रहे थे, जाति जनगणना की बात कर रहे थे, congress हार गई, सोशल जस्टिस पर धर्म का मुद्दा हावी हो गया। बिल्कुल वो कहेंगे उनको हक है और ये कहने का मौका congress ने दिया है। दरअसल congress चाहती है, congress के सवर्ण लीडरशिप चाहती है कि चुनाव या तो bjp जीते या congress जीते, बीच में कोई ना रहे। सोचिए INDIAगठबंधन की पहली मीटिंग जो है वो मध्य प्रदेश में होनी थी, रैली डेट अनाउंस हो गया था, रैली का ऐलान हो गया था, उसके बाद kamalnath ने उसको कैंसिल करवा दिया, दिग्विजय सिंह ने कैंसिल करवा दिया। kamalnath का है क्या? ओबीसी से नहीं आते हैं, शेड्यूल कास्ट नहीं है, शेड्यूल ट्राइब नहीं है। bjp ने किन पर दाव लगाया? सोचिए, फग्गन सिंह कुलस्ते को भेजा चुनाव लड़ने जो आदिवासी समाज से हैं, गणेश सिंह जो ओबीसी समाज से हैं। bjp करे भले आपको दे कुछ नहीं। और सोचिए ओबीसी महासभा के लोगों ने जिस तरह से विरोध किया, जैस के लोगों ने जिस तरह, ये इस हार के जिम्मेदार kamalnath हैं और kamalnath की वजह से INDIAगठबंधन टूटा, दिग्विजय सिंह खत्म हुए, माधव और ज्योतिरादित्य सिंधिया पार्टी छोड़ के आए, तो kamalnath ने congress का बेड़ा गर्क कर दिया है। और सोचिए खड़गे साहब के कंधे पर रख के बंदूक छोड़ा गया, उनकी राय नहीं मानी गई। INDIAगठबंधन की पहली बैठक जो है, पहली बैठक जो है, सोचिए लालू यादव की मदद नहीं ली गई, आरजेडी जो congress का सबसे विश्वसनीय पार्टनर है उसकी मदद नहीं ली गई है। तेजस्वी यादव का बयान आया है, सोचिए तेजस्वी यादव, इन लोगों ने, congress ने INDIAगठबंधन की पहली रैली रद्द कर दी, जबकि पहली रैली रद्द होना था, होना था उनकी, उनकी पहली रद्द, रैली रद्द कर दी गई। पहली रैली कहां होना था? पहली रैली होना था मध्य प्रदेश में, जिसमें नीतीश कुमार, अखिलेश यादव, जिसमें, अ, शिबू सोरेन के बेटे जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, वो छा-, आदिवासी नेता थे। नहीं, क-, अ, जेम्स बॉन्ड थे kamalnath। kamalnath अपने दम पर चुनाव जीत रहे थे, ढाक के तीन पात है। सोचिए kamalnath अपर कास्ट से आते हैं, हिंदू कार्ड खेल रहे थे, और सोचिए किस तरह से इन लोगों ने सोशल जस्टिस की लड़ाई को फंसा दिया है। उसके बाद भी सपा से इन्होंने गठबंधन नहीं किया, अखिलेश यादव का किस तरह से ह्यूमिलिएशन किया गया, तो ये लब्बो लुआब साफ हो गया है कि सोचिए congress ने सोशल जस्टिस की लड़ाई को कमजोर किया है और गठबंधन नहीं किया। INDIAगठबंधन की पहली बैठक होनी थी लेकिन उन्होंने नहीं किया और नतीजा ये हुआ कि congress ने तीनों राज्य गंवा दिया, जिसमें राजस्थान, छत्तीसगढ़ उसका जीता हुआ राज्य था, वहां गंवा दिया है। मध्य प्रदेश में उसकी अपनी सरकार बनी रहेगी। तो सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं किस तरह से INDIAगठबंधन को, अब बताइए बी टीम bjp की कौन है। ये खासकर इस देश के मुस्लिम समाज को समझना चाहिए। सोचिए ओवैसी को गठबंधन में नहीं लेंगे, इनको ओवैसी नहीं चाहिए, इनको mayawati से गठबंधन नहीं करना है, इनको akhileshyadav से गठबंधन नहीं करना है, इनको नीतीश कुमार से गठबंधन नहीं करना है, इनको INDIAगठबंधन नहीं चलाना और ये चुनाव जीतना चाहते हैं। पहली बड़ी रैली INDIAगठबंधन ने तय किया था कि मध्य प्रदेश में करेंगे, congress ने उसको कैंसिल कर दिया, रद्द कर दिया, ह्यूमिलेट किया। विधानसभा चुनाव में इनका ईगो इतना बड़ा था, चाहे वो अशोक गहलोत हो चाहे kamalnath हो, और इनको ढा, और सोचिए आप, आप टिकटों का देखिए, राजस्थान में congress ने सवर्णों को दिया, राजस्थान में भी bjp ने सब गैर सवर्णों को ज्यादा टिकट दिया है, मध्य प्रदेश में भी ज्यादा दिया है, दोनों बराबर बराबर थे। छत्तीसगढ़ में जमकर congress ने गैर सवर्णों को टिकट दिया और उनको जीत मिली है। मैं कह रहा हूं बहुजन समाज के लोग, एससी एसटी ओबीसी के लोग अपनी पार्टी और अपनी कम्युनिटी के कैंडिडेट देखकर वोट करते हैं, चाहे वो किसी पार्टी का हो, पार्टी नहीं देखते हैं, कम्युनिटी देखते हैं। सवर्ण समाज के लोग इतने राजनीतिक सचेत हैं कि वो अपनी पार्टी देखते हैं, आइडियोलॉजी देखते हैं। धीरे धीरे बहुजन समाज में आ रहा है। लेकिन सोचिए अगर ये चुनाव congress हार रही है तो उसकी सबसे बड़ी वजह है, तीन बड़े इसके विलेन हैं, kamalnath, अशोक गहलोत और बीजे congress की सवर्ण लीडरशिप जो एससी एसटी ओबीसी को टिकट नहीं देना चाहती है। rahulgandhi ने सिर्फ मंचों से सोशल जस्टिस की बात की, उसको टिकट में नहीं दिया गया। और मध्य प्रदेश में हार की सबसे बड़ी जो वजह है वो है INDIAगठबंधन की पहली रैली रद्द करना, ओबीसी महासभा को दरकिनार करना, जैस को दरकिनार करना और दो सवर्ण नेता kamalnath और दिग्विजय सिंह अपने कंधे पर सब ढो रहे थे और दलित पिछड़े आदिवासियों को सोचिए, फूल सिंह बरैया, फूल सिंह बरैया इतने bsp से निकले हुए नेता, इतने बड़े नेता थे, उनको पिछली बार ह्यूमिलिएट किया गया, उनको ऐसे राज्यसभा टिकट टिका दिया गया जहां से वो चुनाव हार जाएं और दिग्विजय सिंह चले गए। फूल सिंह बरैया के साथ क्या हुआ मध्य प्रदेश में? और congress ने एक, एक गणेश सिंह को उतारा, फग्गन सिंह कुलस्ते को उतारा, प्रहलाद पटेल को उतारा, उसके सीएम शिवराज सिंह चौहान ओबीसी कैंडिडेट थे। तो ऐसे bjp चुनाव लड़ रही थी। congress क्या कर रही थी? congress दिग्विजय सिंह और कमल, सोचिए जो सवर्ण समाज वोट ही नहीं करता है bjp को, congress को, उसके सहारे वो चुनाव लड़ रही है। उसके दो बड़े नेता कौन है? kamalnath और दिग्विजय सिंह। और ये सब आपको कोई मनुवादी मीडिया नहीं बताएगा, हम लोग दिन भर आपको बताएंगे। इस आकलन का सच्चाई यही है सोचिए राजस्थान में bsp 2 हो गई है और rlp 3 हो गई है, rlp प्लस 3, अदर 10 है। राजस्थान में मजेदार नतीजे आएंगे, मैं फिर कह रहा हूं। सोचिए ये बात 2-5% वोट जो है ना वो सीटों की संख्या को घटा बढ़ा देता है। बी congress की हार की वजह है गठबंधन न करना, गठबंधन से अलग होना। ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं। और अगर INDIAगठबंधन होता, अगर INDIAगठबंधन की पहली रैली मध्य प्रदेश में होती, अगर लालू यादव, नीतीश कुमार, अखिलेश यादव, हेमंत सोरेन, ममता बनर्जी ये सब एक मंच पर जाते तो इसका एक अलग मैसेज जाता और दलित पिछड़े आदिवासी समाज के लोग जमकर वोट देते। सोचिए मुस्लिम समाज को 2 टिकट दिया मध्य प्रदेश में, मुस्लिम समाज को 2 टोकर-, टिकट दिया है मध्य प्रदेश में bjp, अ, congress ने। तो ये सबसे बड़ा अपडेट बता रहा हूं जो social media पर आपको कोई टीवी अखबार नहीं बताएगा। ये विश्लेषण सिर्फ आप national dastak पर देख सकते हैं। और मैं इसीलिए कह रहा हूं, congress की हार की वजह है दलित पिछड़े आदिवासियों को टिकट ना देना, INDIAगठबंधन की रैली को रद्द करना, INDIAगठबंधन से दूर होना। मैं फिर कह रहा हूं, bjp को बगैर गठबंधन आप चुनाव नहीं हरा सकते हैं और ये अच्छा हुआ है। अब 2024 में bjp को जमकर मुकाबले का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि देश भर में अब जाकर congress जो है वो लोकसभा चुनाव में गठबंधन करेगी। और मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, हर जगह वो, जैसे बिहार में, यूपी में वो सीट लेती है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में उसको सीट देना पड़ेगा। तो ये बहुजन समाज के लिहाज से ऐसे भी उसको तो कुछ मिलना नहीं था, congress आए, bjp आए, कम से कम उसने अपना दम दिखाया है। अब bjp बनाम, अ, अ, INDIAगठबंधन का चुनाव होगा और 2024 में मैं पहले दिन से कह रहा था, अगर bjp जीतती है तो 2024 में bjp के लिए मुश्किल होगी, क्योंकि congress अपने हैसियत में आएगी, घुटनों पर आएगी। और सोचिए INDIAगठबंधन की पहली रैली कैंसिल करना congress को कितना महंगा पड़ा। और congress ने अपने 2 जीते हुए राज्य गंवा दिए हैं, मध्य प्रदेश भी हार गई है, उसके हिस्से में सिर्फ telangana आया। और इसकी वजह है congress का, का अकर, इसकी वजह है congress का सवर्णवाद, इसकी वजह है congress का सॉफ्ट हिंदुत्ववाद। सोचिए सोशल जस्टिस की लड़ाई को congress कितना कमजोर कर देती है। मैं फिर कह रहा था, अगर congress जीतती तो सोशल जस्टिस की लड़ाई थोड़ी आगे बढ़ती, अगर ट्रायंगुलर मुकाबला हो जाता सब जगह तो सोशल जस्टिस की लड़ाई ही आगे बढ़ती। लेकिन अब bjp जीती है तो फिर से धर्म की राजनीति सवाब पर होगी। लेकिन सवाल वही है कि बहुजन समाज के लोगों ने बहुजन समाज के दलों को वोट तो किया है, congress को भी उन्होंने ही वोट किया है, लेकिन congress सोशल जस्टिस की लड़ाई को आगे नहीं बढ़ा रही थी। INDIAगठबंधन की रैली रद्द करना यह हार की सबसे बड़ी वजह है।
और टीवी अखबार इस पर बात नहीं करेगा क्योंकि उसे पता है कि इस पर बात होगी तो congress फिर गठबंधन करने के लिए मजबूर होगी। आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं, प्रतिक्रिया दे सकते हैं, आपकी प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।